Most Wanted Underworld Dawn दाउद इबराहिम का निधन के खबर सामने आ रही है हालाकि इस खबर में कितनी सचाई है इसका अभी तक कुछ पता नहीं लगा है ऐसे में आज हम आपको बताती हैं कि मुंबई का रहने वाला दाउद आखर कैसे बन गया Most Wanted Dawn वर्ष 1955 में महरास्ट्र के रतनागीरी में दाउद इबराहिम पैदा हुआ था माता पिता ने उसका नाम शेख दाउद इबराहिम कासकर रखा दाउद के पिता शेख इबराहिम अली कासकर मुंबई पुलिस में हवलदार हुआ करती थी परिवार आम जिंदगी चाहता था दाउद का खुआब कुछ और ही था जैसे जैसे वो बड़ा होता गया उसमें लगजरी लाइफ जीने की चाहत बढ़ गई वो मुहले के आवारा लड़कों के साथ घूमने लगा पिता ने बहुत समझाने की कोशिश की लेकिन नहीं माना धीरे धीरे चोरी डकैती और तसकरी करने लगा जब पिता तक ये बात पहुंची तो उन्होंने दाउद को घर से निकाल दिया फिर दाउद उस वक्त बंबई के कुख्यात गैंगस्टर करीम लाला की गैंग में शामिल हो गया और यहां से वो हाजी मस्तान की गैंग में गया 1980 के दशक में मुंबई में करीम लाला और हाजी मस्तान की गैंग की तूती बुला करती थी लेकिन दाउद इनसे भी चार कदम आगे निकला काफी कम समय में दाउद ने इन दोनों को पीछे छोड़ दिया और बंबई का सबसे बड़ा डौन बन गया इसके बाद बंबई के ही पठान गैंग ने दाउद के भाई शबीर को मार दिया भाई की मौत से बौकलाए दाउद ने पठान गैंग के हर मिंबर को मारने का फर्मान जारी कर दिया रोज होने वाले कतलियाम से पूरा बंबई सहम गया था इसी दोरान दाउद दुबई भाग गया दावा किया जाता है कि वहाँ पर दाउद एक आलिशान बंगले में रहा करता था इसका नाम वाइट हाउस था यहाँ पर दाउद क्राइम की दुणिया के बड़े-बड़े नामों को बुलाता दाउद की गैंग बंबई में लगातार एक्टिव थी इसे छोटा राजन चलाता था दाउद बंबई में टारगेट किलिंग कराता था मीडिया ने दाउत की गैंग को D Company नाम दे दिया D Company सुपारी की लिंग पैसे की उगाही, हतियार तसकरी और ड्रग तसकरी के अलावा आतंकी गतिविधियों में भी लिप्त थी इतना ही नहीं, दाउत की पास इतना पैसा हो गया कि वह फिल्म इंडस्ट्री में भी इन्वेस्ट करने लगा वह दूसरे के नाम से फिल्मों में पैसा लगाने लगा दाउत का नाम 1993 ब्लास्ट में आया, इस ब्लास्ट में करीब 250 लोग मारे गये थे इसके बाद मुंबई पुलिस एक्टिव हुई और दाउत का दखल खत्म करने के लिए एनकाउंटर ओपरेशन शुरू किया सैक्रों एनकाउंटर करने के बाद मुंबई से दाउत का प्रभाव हटा 1993 की घटना के बाद भारत सरकार ने दाउत को मोस्ट वांटेड अपराधी घोशित कर दिया 2003 में भारत ने अमेरिका की मदद से दाउत को ग्लोबल टेररिस्ट घोशित करा दिया फोप्स मैगजीन 2011 में दुनिया की मोस्ट वांटेड टॉप टेन अपराधियों की लिस्ट जारी हुई इसमें दाउत पहले नमबर पर था मुंबई में हुए 26-11 की हमलों में भी दाउत का हाथ बताया जाता है हाला कि बीते कई सालों से दाउत के पाकिस्तान में होने के खबर है लेकिन कई सालों से उसकी एक भी तस्वीर सामने नहीं आई है